हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 16 फरवरी। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 16 फरवरी 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले रिवीजन करते हैं कल के करंट अफेयर का। तो खेलो इंडिया यूथ गेम का समापन हो चुका है। महाराष्ट्र ने सबसे ज्यादा मेडल जीते हुए हैं। जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाई कोर्ट के नए चीफ जस्टिस नियुक्त किए गए हैं एन कोटेश्वर सिंह, और चार नए मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुए हैं हाई कोर्ट्स के। तो कल की वीडियो आप देखिएगा तो आपको मिल जाएगा। डब्ल्यूपीएल की नीलामी में सबसे महंगी खिलाड़ी बन गई हैं स्मृति मंधाना। और वहीं सऊदी अरेबिया की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री रयाना बरवानी अंतरिक्ष मिशन पर जाएंगी। बांग्लादेश के बाईसवें राष्ट्रपति बन गए हैं मोहम्मद शहाबुद्दीन चुप्पू। इसके अलावा दिल्ली में भारत का पहला राष्ट्रीय मेट्रो रेल ज्ञान केंद्र खोला जाएगा। और लियोनेल मेसी ये सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले, सबसे ज़्यादा पेमेंट पाने वाले 2021-22 में ये खिलाड़ी बन चुके हैं। और इयन मॉर्गन जो कि इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेट कप्तान रह चुके हैं, उन्होंने सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा कर दी है। इंग्लैंड के पूर्व कप्तान थे और इंग्लैंड को पहला वर्ल्ड कप इन्होंने ही दिलाया। अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है और वुल्फ पुरस्कार अभी प्रोफेसर डेनियल डकर ने जीता है मेडिसिन के लिए। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया रिवीजन। अब आज के करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन, फ्रांस में आयोजित होने वाले ओलंपिक 2024 का आदर्श वाक्य क्या है? तो दोस्तों पेरिस ओलंपिक 2024 होना है 2024 में पेरिस में, तो इसका मोटो अभी लॉन्च किया गया है। हालांकि अनाउंसमेंट बहुत पहले भी किया गया था एक बार, लेकिन अभी फिर से ऑफिशियल तरीके से ये चर्चे में आया है। तो इसका ऑफिशियल जो मोटो है या आदर्श वाक्य है वो है गेम्स वाइड ओपन। क्या है? Games wide open. यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है new Paris 2024 slogan games wide open welcome by IOC president. दोस्तों ये तैंतीसवां संस्करण होने जा रहा है। अभी बत्तीसवां हुआ था टोक्यो ओलंपिक और 2021 में जो कि हुआ, नाम था 2020 का टोक्यो ओलंपिक 2020, लेकिन कोविड की वजह से एक साल टला तो बत्तीसवां हुआ 2021 में, तैंतीसवां 2024 में होना है। ये 26 जुलाई 2024 से 11 अगस्त 2024 तक आयोजित किया जाएगा। 32 खेल आयोजित किए जाएंगे फ्रांस की राजधानी पेरिस में। तो गेम्स वाइड ओपन इसका मोटो है फ्रांस में, जिसे कहते हैं औरोन ग्रैंड लेस जेउक्स। ठीक, इससे पहले पेरिस दो बार और आयोजित कर चुका है और पेरिस अब तीसरी बार आयोजित करने जा रहा है। एक तो 1900 में, एक 1924 में और अब 100 साल बाद 2024 में आयोजित करने जा रहा है। ऐसा अगर हो जाता है, मतलब ये सक्सेसफुल जब आयोजन हो जाएगा तो पेरिस बन जाएगा दुनिया की दूसरी ऐसी सिटी, जो एक ही ऐसी सिटी है जो तीन तीन बार आयोजित कराई गई है।
लंदन अभी तक इकलौती ऐसी सिटी है दुनिया भर में, इकलौता ऐसा शहर है जिसने तीन ओलंपिक आयोजित कराए हैं, ठीक है। लेकिन अब देखो पेरिस भी इसमें आ जाएगा। यहाँ पर ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की बात हो रही है। वैसे अगर विंटर ओलंपिक को भी ले लिया जाए, ऐड कर लिया जाए, तो पेरिस तीन बार विंटर ओलंपिक भी करा चुका है और तीन बार अब जब ये हो जाएगा तो इसका टोटल छह बार हो जाएगा आयोजन। यानी पेरिस इकलौता ऐसा शहर जो छह ओलंपिक आयोजित करेगा अपने यहाँ, ठीक है, होस्ट करेगा छठा वाला। फिलहाल पिछला टोक्यो में, अगला खेला जाएगा लॉस एंजल्स में, और 2032 वाला भी अनाउंस हो गया है, ये होगा ब्रिस्बेन में। ब्रिस्बेन कहाँ पड़ता है? ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया में होगा। क्लियर है ना? चलिए, पिछला वाला जब हुआ था तो भारत ने सात मेडल जीता था टोक्यो ओलंपिक में, सात में एक गोल्ड था, दो सिल्वर था और चार ब्रॉन्ज मेडल थे। और इसके बारे में मैंने आपको पूरा वीडियो दी हुई है, तो आप वो वीडियो सर्च करके देखेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा पड़ेगा, क्योंकि टोक्यो ओलंपिक से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है ना, इसकी स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ चौरानवे में। अट्ठारह सौ चौरानवे में स्थापना हुई, फिर दो साल बाद इसने पहला ओलंपिक कराया। आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत अट्ठारह सौ छियानवे से हुई। इसके अध्यक्ष हैं थॉमस बाक। हेडक्वार्टर इसका लुसाने स्विट्जरलैंड में है। अगला है, हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने समान नागरिक संहिता के खिलाफ प्रस्ताव पास किया? तो दोस्तों मिजोरम में ऐसा हुआ है, वहां पर जो यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया जाना था उसके खिलाफ इन्होंने प्रस्ताव पास कर दिया है मिजोरम में, और ये सर्वसहमति से हुआ है। वहां की असेंबली में सभी की सहमति से एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया है जो अपोज करेगा यूनिफॉर्म सिविल कोड को, ठीक है, समान नागरिक संहिता को। एक्चुअली में भारतीय संविधान में अनुच्छेद 371 के जी में ऐसा कहा गया है कि मिजोरम में जो मिजो के धार्मिक या सामाजिक प्रथाओं के संबंध में अगर कोई भी अधिनियम संसद द्वारा लाया जाता है, वो लागू करने से पहले वहां का जो राज्य विधानमंडल है उसमें प्रस्ताव पास होना जरूरी है। वहां पर अगर प्रस्ताव पास नहीं होता, मतलब उनके लोग अगर सहमत नहीं है, वहां का विधानमंडल सहमत नहीं है, तब कोई भी अधिनियम लागू नहीं होगा, ठीक है ना, तब तक। तो अभी यहाँ पर क्या हुआ है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात करी जा रही थी, लेकिन वहां पर इसके विरोध में, इसके खिलाफ प्रस्ताव पारित कर दिया गया है, यानी ये वहां पर लागू नहीं होगा, ठीक है। मिजोरम विधानसभा ने ऐसा किया है, वो भी सर्वसम्मति से, मतलब पक्ष विपक्ष दोनों इसके लिए राजी हैं वहां पर, ठीक। अब मिजोरम की बात करते हैं। मिजोरम देखोगे तो इंडिया के मैप में यहाँ पर है, ये रहा मिजोरम, ठीक है। मिजोरम के सीएम हैं जोरमथंगा, मिजोरम के मुख्यमंत्री, ऐसे ही आप याद रखेंगे, मिजोरम जोरम, ठीक है, मिजोरम जोरमथंगा, ठीक। चलो, और यहाँ के गवर्नर कौन है?
कंभमपति हरि बाबू। और ये अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर कर रहा है देखोगे आप, तो इधर ये शेयर करता है मणिपुर से, ऊपर असम से और इधर त्रिपुरा से शेयर करता है। वैसे मिजोरम बांग्लादेश से भी अपना बॉर्डर शेयर करता है, याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, कि निम्न में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से शेयर करता है बॉर्डर, तो उसमें त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय वगैरह रहेगा और वेस्ट बंगाल, तो वो सही है। बाकी के जैसे मणिपुर है ये नहीं शेयर करता बांग्लादेश से, ठीक है। चलिए यहाँ पर जिलों की संख्या है ग्यारह, विधानसभा में सीटें चालीस जाती हैं, लोकसभा में एक और राज्यसभा में सीटें यहाँ से एक एक जाती हैं। पहाड़ी गिब्बन जो है यहाँ का राजकीय पशु है और थार सेनेहरी राजकीय पुष्प है यहाँ का। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाल कैंसर दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष पंद्रह फरवरी को। ये देखो इंटरनेशनल चाइल्ड कैंसर डे है। कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था वर्ल्ड कैंसर डे के बारे में। World cancer day, world cancer day अगर पूछा जाए तो आप बताएंगे चार फरवरी को। और अगर नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे पूछा जाए, नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे पूछा जाए तो आप बताएंगे सात नवंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये हुआ फिलहाल इंटरनेशनल चाइल्ड कैंसर डे जो कि पंद्रह फरवरी को मनाया जाता है। बच्चों में जो कैंसर होता है उनके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए और माता-पिता को जागरूक करने के लिए ये दिवस मनाया जाता है इंटरनेशनली। शुरुआत इसकी दो हज़ार दो में हुई थी, चाइल्डहुड कैंसर इंटरनेशनल के द्वारा ये मनाया जाता है। क्लियर। फरवरी महीने में अभी तक कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस आए हैं? एक को दोस्तों मनाया गया इंडियन कोस्ट गार्ड डे या कहें कि भारतीय तटरक्षक दिवस, और दो को विश्व आर्द्र भूमि दिवस, चार को विश्व कैंसर दिवस, चार को ही अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस, सात फरवरी को इस बार सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया गया और दस फरवरी को विश्व दलहन दिवस, ग्यारह को अंतर्राष्ट्रीय महिला वैज्ञानिक दिवस, ग्यारह फरवरी को ही विश्व यूनानी दिवस, बारह फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस, तेरह को विश्व रेडियो दिवस, तेरह को ही राष्ट्रीय महिला दिवस और तेरह को ही अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस भी मनाया जाता है। तीनों ही इंपॉर्टेंट है। क्लियर। देखो ये रिवीजन जरूरी है, हर दूसरे तीसरे दिन मैं आपका रिवीजन करवाता हूं, तो आप लोग भी रिवीजन किया करो इसको, ठीक है, जिससे आपको याद होता चले सब। आगे बढ़ते हैं। अगला, आरसीबी ने किसे डब्ल्यूपीएल में महिला टीम का मेंटर बनाया? तो आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु जो टीम है, जो आईपीएल में भी जिसकी फ्रेंचाइजी है और विमेन आईपीएल में भी जिसकी फ्रेंचाइजी है, इसने विमेन आईपीएल जो होने वाला है ना, इसमें महिला टीम का मेंटर बनाया है सानिया मिर्जा को। सानिया मिर्जा आपको पता है मशहूर टेनिस खिलाड़ी हैं, भारतीय खिलाड़ी थी और इन्होंने अभी रिसेंटली संन्यास की भी घोषणा करी हुई है, फिलहाल ये संन्यास ले ही चुकी हैं। तो इनको आरसीबी ने अपनी जो महिला टीम है विमेन आईपीएल में जो खेलेगी उसका मेंटर बनाया हुआ है, ठीक है, तो उसको ये मेंटरशिप प्रदान करेंगी।
विमेन आईपीएल की अगर बात करें तो अभी स्मृति मंधाना को आरसीबी ने ही सबसे महंगे दाम में इस सीजन के खरीदा था, 3.4 करोड़ में, ये भी बात आप याद रखेंगे। सानिया मिर्जा की बात करें तो अभी रिसेंटली इन्होंने संन्यास लिया हुआ है और अभी जब ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था तो इसमें इन्होंने मिक्स डबल्स में रनर अप रही थी ये, मतलब कि फाइनल हार गई थी। वैसे इनके करियर की बात करें तो 20 साल के करियर में 6 ग्रैंड स्लैम इन्होंने जीते हुए हैं। हालांकि सिंगल्स इसमें नहीं जीते इन्होंने, डबल्स और मिक्स डबल्स में मिला करके हैं। 43 डब्ल्यूटीए खिताब हैं, यानी विमेन टेनिस एसोसिएशन के खिताब हैं, ठीक, सानिया मिर्जा के। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार ने अवैध खनन को रोकने के लिए कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? तो केंद्र सरकार ने अभी हाल ही में खनन प्रहरी नाम से एक ऐप लॉन्च किया है जो अवैध खनन को रोकेगा, ठीक है, इलीगल जो माइनिंग होती है ना उसको रोकेगा। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है खनन प्रहरी mobile app to curb illegal mining. खनन प्रहरी ऐप के बारे में बताया गया है कि ये कोल माइनिंग सर्विलांस ऐप है और मैनेजमेंट सिस्टम को भी ये देखेगा वहां पर। तो C M S M S launch किया है, ठीक है, सी एम एस एम एस कहा जाता है इसे, coal mining surveillance and management system. केंद्रीय कोयला मंत्री की बात करें तो वो है प्रहलाद जोशी जी। अच्छा, खनन की बात आ ही जा रही है तो अभी लिथियम का भंडार पाया गया था, ये भी याद रखेंगे आप। लिथियम का भंडार पाया गया था जम्मू एंड कश्मीर में, ठीक है, 59 लाख टन का भंडार पाया गया था। आगे बढ़ते हैं, अब स्टैटिक gk को पढ़ लेते हैं हम लोग रोजाना, जैसे कि हम लोग 10-10 क्वेश्चन पढ़ते चल रहे हैं, 90 क्वेश्चन हो गए हैं, ठीक है, तो 90 क्वेश्चन हो गए हैं, आज हम लोग 100 क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे। आप डेली ऐसे रेगुलरिटी बनाए रखोगे तो आपका करंट अफेयर के साथ साथ स्टैटिक भी तैयार होता चलेगा। चलिए, तो बुकर पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई? गीतांजलि श्री बन गई हैं। इनका, इनकी जो बुक आई थी ना, the tomb of sand, the tomb of sand, tomb of sand, इस पुस्तक ने जीता है अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार और हिंदी के लिए ये पहली बार जीता हुआ है, ठीक है, गीतांजलि श्री। विश्व का सबसे बड़ा डाक नेटवर्क किस देश का है? भारत का है। सार्क का हेडक्वार्टर काठमांडू में है। South Asian Association of Regional Cooperation, ये इसका होता है full form. Man of peace नामक निक नेम से किसे जाना जाता था? लाल बहादुर शास्त्री जी को, पूर्व प्रधानमंत्री। ए सुटेबल बॉय बुक किसने लिखा है? विक्रम सेठ की ये पुस्तक है, इंपॉर्टेंट है। अगला, वेटलैंड्स कन्वेंशन पर हस्ताक्षर 1971 में किस देश में हुआ था? तो ईरान के रामसर में हुआ था ना, बताया था आपको, रामसर साइट अक्सर आता रहता है चर्चे में। और 2 फरवरी को 1971 को ये हुआ था कन्वेंशन, इसी वजह से 2 फरवरी को मनाते हैं world wetland day. World wetland day यानी कि विश्व आर्द्र भूमि दिवस। वर्तमान में कितनी रामसर साइट है भारत में? 75। तंबाकू के उत्पादन में भारत दूसरे स्थान पर है। मीनाक्षी मंदिर ये तमिलनाडु में है। वैसे मंदिर मस्जिद से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, इस पर मैंने आपको वीडियो दी हुई है, आप यूट्यूब पर सर्च करोगे फिर में आपको मिल जाएगी वीडियो। आईजीसीएआर का पूर्ण रूप क्या है? Indira Gandhi centre for atomic research है।
पेरिस शहर किस नदी के किनारे बसा है? सीन नदी के किनारे। पेरिस में ओलंपिक होने वाला है, तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है आपसे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में हुंडई मोटर्स ने किस महिला क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया? तो हुंडई मोटर्स ने दोस्तों अभी हाल ही में यास्तिका भाटिया, रेणुका सिंह, इन दोनों को भी बना लिया है अपना ब्रांड एम्बेसडर। देखो यहाँ पर पहले से ही इनके कुछ ब्रांड एम्बेसडर थे, जिसमें स्मृति मंधाना वगैरह पहले से थी, ठीक है, लेकिन अब दो और लोगों को इन्होंने शामिल कर लिया है, यास्तिका भाटिया और रेणुका सिंह को भी। तो इसके अभी के टाइम पर हुंडई मोटर्स की अगर बात करें तो यास्तिका भाटिया, रेणुका रेणुका ठाकुर, स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा और जेमिमा रोड्रिग्स, ये सभी इसकी ब्रांड एम्बेसडर हैं, ठीक है। अब एक बात और, ये सभी कौन हैं? ये सभी महिला क्रिकेटर्स हैं, ठीक है ना, भारतीय महिला टीम की ये क्रिकेटर्स हैं और इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। अभी दक्षिण अफ्रीका में बात करें तो आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप चल रहा है, ठीक है, साउथ अफ्रीका में। और अभी साउथ अफ्रीका में ही हुआ था अंडर 19 का भी, और अंडर 19 को भारतीय महिला टीम ने जीत भी लिया है, भारत ने जीत लिया है, ठीक है। शेफाली वर्मा उसमें कैप्टन थी, शेफाली वर्मा यहाँ पर भी खेल रही हैं। आगे, हाल ही में टाटा समूह ने एयर इंडिया के लिए 40 वाइड बॉडी विमानों सहित 250 विमान प्राप्त करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया? तो टाटा ग्रुप की एयर इंडिया, क्योंकि 100% हिस्सेदारी ले चुका है अब टाटा ग्रुप, तो एयर इंडिया के लिए अभी 250 से ज्यादा विमान खरीदने की घोषणा हुई है और टाटा ग्रुप इसके लिए अमेरिका की एक कंपनी है एयरबस, एयरबस उस कंपनी के साथ खरीदेगी। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, Tata groups Air India to acquire 250 aircraft from Airbus. Airbus जो है ये, ये अमेरिकी कंपनी है, ठीक है ना। तो एयरबस और एयर इंडिया के बीच में ये डील हो रहा है, जिसमें 40 वाइड बॉडी A350 plane और 210 नैरो बॉडी एयरक्राफ्ट खरीदे जाएंगे। उसके बाद उसी दिन बाद में जाकर के अनाउंस ये भी हुआ कि एयर इंडिया जो है ये बोइंग, बोइंग भी एक कंपनी है अमेरिका की, उससे 220 प्लेन और खरीदेगी 34 बिलियन डॉलर में, और इस प्रकार से टोटल 470 प्लेन का ऑर्डर हुआ है, ठीक है ना। ये बहुत बड़ी डील है, ठीक है, टाटा के लिए और एयर इंडिया के लिए। टाटा ने दोस्तों आपको याद होगा कि अठारह हजार करोड़ में इसको खरीदा था भारत सरकार से, 100% हिस्सेदारी इसकी, ठीक। चलो, सीईओ कौन है? कैंपबेल विल्सन। अच्छा, एक बहुत जरूरी अनाउंसमेंट करनी है दोस्तों, जिन जिन लोगों ने ये सिलेक्शन वाला बैच लिया हुआ है, एसएससी सीजीएल का चाहे चाहे एसएससी सीएचएसएल का, तो अब से वो तैयार हो जाएं, कमर कस लें, मॉक टेस्ट दिया जाना शुरू हो चुका है। डेली आपको दो दो मॉक टेस्ट दिए जाएंगे। अब ये दो मॉक टेस्ट में एक तो होगा प्रीवियस ईयर का और एक होगा आपका टेस्ट होगा, मतलब एक प्रकार से प्रैक्टिस टाइप का। तो ये दो मॉक टेस्ट आप डेली सॉल्व करोगे ना, और उसके लिए भी उसमें टाइमिंग दिया गया है केवल छह मिनट का। छह मिनट वैसे मैंने ज्यादा ही दे दिया है, पांच मिनट में आपको हैबिट बनानी है। तो जितने जितने लोगों ने ये पेड बैच लिया हुआ था उनको अब मॉक टेस्ट दिया जाएगा। डेली आपको प्रैक्टिस करना है और डेली जिससे आप इंप्रूव कर सको, आपको ज्यादा से ज्यादा कैसे स्कोर बढ़ाना है ये किया जाएगा। जो पेड बैच लिए हुए हैं उनको फ्री में दिया जा रहा है और पेड बैच अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ सिर्फ एक सौ में है CHSL का। अगर आप तैयारी कर रहे हो तो GS आप बहुत अच्छे तरीके से स्कोर कर सकते हो। जिस हिसाब से इसमें वीडियोस हैं, स्ट्रेटजीज हैं, और अब तो मॉक टेस्ट भी इसमें ऐड किया जा रहा है। मॉक टेस्ट का एक्सप्लेनेशन भी है, कैसे क्वेश्चंस बनते हैं और जो बने भी हुए हैं प्रीवियस ईयर भी इसीलिए डलाया जा रहा है, वो सब आपको मिलेंगे। ठीक है, कूपन कोड में आपको यूज करना है MJT50, MJT50। कोई भी डाउट हो, प्रॉब्लम हो तो आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है। आगे, हाल ही में ICAI के नए अध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए? तो ICAI के नए अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं दोस्तों अनिकेत सुनील तलाटी। अनिकेत सुनील तलाटी यहाँ पर आपको दिख रहे हैं इमेज में, ये चार्टर अकाउंटेंट हैं और इनको अभी ICAI का नया प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है। अब ये ICAI क्या है? ये दोस्तों है institute of charter accountants of India. ठीक है, charter accountants of India institute है ये। तो 2023-24 के कार्यकाल के लिए इनको नियुक्त किया गया है। ये तो अध्यक्ष होंगे, उपाध्यक्ष भी नियुक्त किए गए हैं। इसके उपाध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं रंजीत कुमार अग्रवाल। क्लियर। अच्छा, अनिकेत सुनील तलाटी के बारे में बात करें तो अभी के टाइम पर ये अकाउंटिंग रिसर्च फाउंडेशन ICAI का ही जो की है उसके निदेशक हैं। अगला, हाल ही में Ranchi national open race walking championship आयोजित हुआ। इसमें अक्षदीप सिंह और प्रियंका गोस्वामी ने क्रमशः कौन कौन सा मेडल जीता? तो दोस्तों रांची झारखंड में ये national open race walking championship हुआ, ठीक है, और इसमें इन दोनों ने जीत लिया है गोल्ड मेडल। पुरुष वर्ग में अक्षदीप सिंह और महिला वर्ग में प्रियंका गोस्वामी ने जीता हुआ है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, Akshdeep Singh and Priyanka wins men's and women's 20 kilometre race walk gold. देखो 20 किलोमीटर की ये पद यात्रा थी, मतलब पद चाल कंपटीशन होता है, एक वॉकिंग कंपटीशन होता है, तो उसमें इन्होंने जीता हुआ है 20-20 किलोमीटर की। इसी के साथ ये दोनों ने वर्ल्ड चैंपियनशिप और 2024 का पेरिस ओलंपिक दोनों के लिए क्वालिफाई कर लिया है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में मिस्र के राष्ट्रपति ने किस IIT संस्थान के छात्रों को ग्लोबल बेस्ट MGOB अवार्ड प्रदान किया? तो मिस्र के राष्ट्रपति हैं अब्दुल फतेह अल सीसी। इन्होंने अभी हाल ही में IIT इंदौर के दो छात्रों को ग्लोबल बेस्ट MGOB अवार्ड प्रदान किया है। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है आपके सामने, Egyptian president bestow global best MGOB award on IIT Indore student. IIT Indore के ये दोनों स्टूडेंट हैं, इन्होंने ऐप बनाया है एक ब्लॉक बिल नाम से। ये ब्लॉक बिल ऐप जो होगा ये ब्लॉकचेन बेस्ड एक रिसिप्ट जनरेशन ऐप है, जो कि रसीद वगैरह जनरेट करेगा और लेन देन की डिटेल्स वगैरह यहाँ पर होगा। एक यूनिक टाइप का ऐप है, तो ब्लॉकचेन बेस्ड है, ब्लॉक बिल नाम है इसका। इसको बनाया है नियति तोताला और नील कल्पेश कुमार पारिक ने। तो इन दोनों को ही अभी सम्मानित किया गया है। मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं अब्देल फतेह अल सीसी, उन्होंने सम्मानित किया है। कितना प्राइज मनी दिया है? एक मिलियन अमीरात दिरहम का। क्लियर। अच्छा, मिस्र के जो राष्ट्रपति हैं अब्देल फतेह अल सीसी, यही तो आए थे इस बार 26 जनवरी के गणतंत्र दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि के रूप में, मुख्य अतिथि के रूप में, ठीक है, इनका भी नाम आप याद ही रखेंगे।
चलिए, तो ये तो थे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों के पास में। चलिए, कल मैंने आपसे जो क्वेश्चन पूछा था उसको देख लेते हैं। रमेश बैस ये किस राज्य के राज्यपाल बनाए गए हैं? ये बनाए गए हैं महाराष्ट्र के राज्यपाल। राष्ट्रीय महिला दिवस सरोजनी नायडू जी की जयंती पर मनाया जाता है। क्लियर? आज आपको क्या बताना है? आज आपको बताना है खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 में मेजबान राज्य मध्य प्रदेश किस स्थान पर रहा। दूसरा, गुजरात हाईकोर्ट का मुख्य न्यायाधीश किसे नियुक्त किया गया है? याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है दोनों ही क्वेश्चन। दोनों के बारे में जो भी पता होगा डिटेल में जरूर लिखने का प्रयास करना। वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और अगर आप CHSL बैच नहीं ज्वाइन किए हो उसको ज्वाइन कर लेना और CGL भी ज्वाइन कर लेना। इन दोनों में अब मॉक टेस्ट कराए जा रहे हैं जिनसे आपका और भी बेहतरीन रिवीजन होगा, ठीक है। और हमारा टारगेट है GS में आप 100% स्कोर करो। तो जिन लोगों ने बैच नहीं लिया है MJT App पर जाएं, वीडियो कोर्स सेक्शन में जाएं, वहां से इस बैच को परचेज कर लें। थैंक यू सो मच यहाँ तक देखने के लिए। यहीं पर पीडीएफ और आपको क्विज भी मिल जाएगी, क्विज भी लगा लेना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।